एक तरफ घर के अंदर बड़े जगड़े हो रहे हैं तो वही दूसरी तरफ अब्दू रोजीक पड़ गए हैं बड़ी परिशानी में अब्दू रोजीक इस वक्त अपनी फीलिंग्स के बीच फसे हुए हैं वेल ये एपिसोड में अब तक दिखाया तो नहीं गया लेकिन आपको बता दे कि अब्दू ने साजित खान से बात करते हुए उनसे कहा कि वो निम्रिद के लिए कुछ फील करते हैं लेकिन वो समझ नहीं पा रहे कि वो फीलिंग्स क्या हैं जिस पर साजित ने अब्दू को समझाया कि इस बारे में ज्यादा मत सोचो अब्दू ये तुम्हारे प्रेजंट को खराब कर देगा क्योंकि तुम्हारा और निम्रिद का कोई फ्यूचर कभी नहीं हो सकता Well yes, 19 साल की अब्दू is now stuck in his feelings क्या अब्दू निम्रिद से करेंगे अपनी इन फीलिंग्स का इजहार या फिर क्या अब्दू साजित की सलहा मानकर अपने इन जजबातों को यहीं दबा लेंगे वेल जो भी होता है हमारी तो बस इतनी ही प्रार्थना है कि अब दूरोजीक इन फीलिंग्स में फस कर अपनी गेम खराब न कर ले फाइनल काट निउस टेस्क